आज हम लोग यहां पे solution discussion करने के लिए आए है जो git का अपना examination हुआ है उसका second shift का यहां पे कुछ questions memory based है मैं पहले बता रहा हूँ question जो है वो memory based है जो जैसे स्फरेंड ने हमें बताया question हमने उस question को no down किया और आपके सामने लेके आ रहा हूँ पहला question था है एक question जो स्फरेंड ने बताया था हमें कि a rigid tank of volume 8 meter cube is evacuated initially filled with air and pipe is connected to it and an air the pipeline is at इतना ठीक है the heat lost दिये हुआ आपको ऐसा ही question हमने करवाया भी था देखो धान से यह मैच में आ रहा है आपका ऐसा question हमने करवाया भी है लेकिन बस खाली क्या था कि tank जो था वो evacuated तो था ही साथ-साथ insulated भी था और यहाँ पर insulated नहीं कहा है देखो यहाँ पर insulation wrap किया हुआ है हमने जो question करवाया इसमें insulation wrap नहीं है बस बाद-बाद कि सारे process वही है conservation of mass लगेगा conservation of energy लगेगा question solve हो जाएगा देखी कैसे अगर हम बात करते हैं इसमें सबसे पहले देखो क्या है कि एक tank है हमारे पास हमारे पास एक tank है यह tank initially जो है वो खाली है ठीक है ना यह tank जो है वो initially खाली है और यहाँ इसको एक pipeline से attach कर दिया गया है इसको एक pipeline से attach कर दिया गया है clear देखो देखो दियान से एक valve लगा हुआ यहाँ से fit अंदर आ रहा है तो initially यह tank खाली था मतबब इस tank का initial mass zero था ठीक है इस tank से कोई exit नहीं हो रहा है तो final mass जो है वो initial entry mass जो रही है MI उसके बराबर हो जाएगा entry के बराबर हो जाएगा clear सी बात है यहाँ तक entry के बराबर हो गया M2 equals to MI conservation of mass से क्योंकि ME की value क्या है ME equals to zero क्योंकि कोई mass exit नहीं हो रहा है सिर्फ और सिर्फ container में mass की entry है mass की कोई भी exit नहीं है ध्यान रखेगा बिल्कुल अब आप conservation of energy लगा दीजिए तो conservation of energy आपको पता है du by dt अगर आप लगाते हैं शेकर नहीं यह du by d2 छोड़ दो सीदा आप लिख दो u2 minus u1 तो equals to आप लिख सकते हैं क्या mihi plus q mihi plus q minus minus m e h e plus w minus m e h e plus w जब initially tank खाली था तो u1 की value तो वैसे ही 0 हो जाएगी यहाँ पर आप लिख दो m2 u2 ठीक है यह specific internal energy हो गया equals to mihi plus q mihi plus q clear? अब आप value पुट कर सकते हैं बहुत आराम से mihi की बात करेंगे जैसे ही तो mi की जगा पर m2 लिख दें और hi एक बार रहने दो और plus q ठीक है? अब देखो ध्यान से m2 है तो m2 equals लिख से ते pv upon rt2 pv upon rt2 yes or no? pv upon rt2 rt2 और यह होगे cv t2 cv t2 pv upon rt2 और यहां होगे cv t2 equals होजाएगा pv या p2 लिख दो यहाँ पे p2v तो यह जाएगा p2v upon rt2 into cp ti और heat loss कितना हो रहा है? thousand kilojoule तो minus thousand kilojoule minus thousand kilojoule बड़ा आसान सा कोशन है यह चीज़ अब सिर्फ और सिर्फ आपको calculate करना इससे पहले क्या था? इस tank को हम insulate कर दे रहे थे तो tank को जब insulate कर रहे थे तो आगे कोई problem नहीं आ रहे थी अपने को नहीं जब tank को हम insulate कर दे रहे थे तो आगे की कोई बात ही नहीं थी clear? अब देखो जान से यहाँ पे यहाँ से T2 और T2 की बात करेंगे तो cancel P2V P2 की बात करेंगे pressure की कितना है? 600 kilo pascal 600 kilo pascal 600 into 8 meter cube upon R कितना है? 0.287 287 या R से R cancel कर भी सकते हैं आपको दिक्कत नहीं है into CV CV की बात की बात करेंगे 0.718 equals to equals to क्या जाएगा? फिर से P2 तो P2 की बात की बात कितनी है आपकी? 600 into 8 divided by 0.287 इसको सीधा cancel ही कर देना चाहिए ता आपने को into TP T2 CP पहले दो 1.005 1.005 into Ti कितना दिया हुए? 306 306 और divided by कितना? T2 So from here you can calculate the value of T2 यहां से आप T2 की value बहुत easily calculate कर सकते हैं और T2 की value आजाएगी 395.88 Kelvin ठीक है? अब चाहते हैं तो directly cancel out भी कर सकते थे कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी चलिए next question की तरफ चलते हैं देखे कितना simple सा question दाई है ये ऐसे ऐसे questions भी हमने करवाए हुए हैं देखे धान से इसी पर का MSQ question आपसे एक पूस दिया गया था यहाँ पे कि if the velocity component of a flowing fluid are U and V दिया हुआ है which of the following are true? which of the following are true? तो सबसे पहले देखे क्या उनकान सा true होगा U दिया हुआ है और V दिया हुआ है तो del U by del X plus del V by del Y equals to क्या जाएगा? देखे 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 del U by del X कितना हो जाएगा? 4Y del V by del Y तो minus 4Y equals to 0 इसका मतलब flow is incompressible सही है flow जो है वो incompressible बिलकुल सही है फिर हमने find out कर दिया omega Z half del V by del X minus del U by del Y तो half del V by del X तो del V by del X कितना हो जाएगा? 4X minus del U by del Y कितना हो जाएगा? 4X तो ये कितना हो जाएगा? आपका 0 तो इसका मतलब irrotational भी सही है अब acceleration की बात कर रहे हैं तो आप तो एक तो लिकोंगे AX यू डल U by del X प्लस V डल U by del Y और कहां निकालना है ये देखो ध्यान से अट X equals to 0 कॉमा Y equals to 0 तो अगर यू लिखेंगे तो 4XY आएगा और अगर V लिखेंगे तो X squared minus Y squared आएगा तो अगर 0 पुट करेंगे तो AX की value तो 0 ही आनी है AY AY की बात करते हैं तो AY बराबर होगा U डल V by del X और प्लस V डल V by डल Y तो ये भी क्या हो जाएगी 0 मतलब तीनों सही है इसमें A, B and C बहुत ही आसान सा question था बहुत ही easy ठीक है? चलिए next question की तरफ चले अब देखो ये question ये question और भी आसान था ये Navier Stokes equation पे ये question बन जाता बड़े आराम से आपको पता होगा unidirectional का नहीं multidirectional का पुछ रहा है तो अगर del P by del X की बात करते हैं तो क्या होगा minus rho u del U by del X plus v del U by del Y ठीक है न? और अगर आप del P by del Y की बात कर लें तो तो क्या हो जाएगा minus rho u del V by del X plus v del V by del Y इस दोनों value को निकाल के put कर दीजे निकल जाएगा काम तो अगर इसकी बात करें तो rho की value 1.5 u u कितनी है? y square minus x square y square minus x square into into del U by del X del U by del X कितना हो जाएगा? minus 2X minus 2X तो यह तो खतम ही हो गया वाजसे भी V तो यह 2XY और del U by del Y 2Y तो अगर यहाँ put कर दें तो 1,1 खतम 2 to the 4 यह हो जाएगा minus 6 minus 6 कि एर similarly अगर यहाँ solve करें तो minus rho और U की जगा पर put कर दें y square minus x square 1,1 put करेंगे तर तो यह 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 ही खतम होने वाला है और del V by del X तो minus 2X और plus 2XY del V by del Y कितना हो जाएगा? 2X तो यह भी हो गया आपका minus 6 कितना हो जाएगा? minus 6I minus 6J so B option is correct so B option is correct so that is the level of question देखो और टिक करते चलो चले नेक्स कुश्चिन कितना परते हैं? नेक्स कुश्चिन तो और भी आसान था क्या मता हो saturated vapor at 200 degree Celsius condensed to saturated liquid at a rate of 150 kg per second condensed हो रहा है on the cell side of the heat exchanger given that HFG दे रखा है आपको specific heat of cold fluid 4 kg per kg it enters 100 degree Celsius tube side effectiveness of the heat exchanger दे रखा है then the mass flow rate of the fluid of the tube side is dash kg per second देखिए सबसे पहले ऐसा question जब भी आए तो diagram draw करने की कोसिस कीजिए इस question की हम diagram draw करने की कोसिस करते हैं देखो धान से condense हो रहा है तो ये बना दो होगे condense यहाँ पर temperature increase कर रहा है ये diagram बना दो ठीक है confirm बात अब अगर हम बात कर रहा हैं किस चीजिए की ठीक है यहाँ सारे values आपको दिये होगे है ये है आपका 200 degree Celsius ये है टी एच आई ये है टी एच ए चुकिके condense हो रहा है तो temperature change नहीं होगा ये है 100 degree Celsius TCI और ये है TCE जो कि आपको find out करना है इसके बाद ही आगे का solve होगा अब देखो सबसे पहरा चीज़ करना है effectiveness का formula लिखिए TCE minus TCI upon THI THI minus TCI ऐसा क्यों तो effectiveness जब लिखते हैं तो M.CP find out करते हैं जो minimum होता है वही value लेते हैं उपर में ध्याद रखिएगा ठीक है M.CP find out करते हैं तो TCE effectiveness के तो 0.9 TCE आपको नहीं पता है TCI 100 upon THI कितना 200 minus TCI 100 so from here you can find the value of TCE TCE की value कितनी आ गई 190 TCE की value कितनी आ गई 190 degree Celsius then the mass rate of the fluid of the tube side is dash kg per second mass rate की बाद करता है तो Q equals to क्या होता है M.C.C.P.C. into TCE minus TCI आपको M.C.D. निकालना है यहां से Q निकल जाएगा M into L से Q निकल जाएगा M into L से इसको equate कर दीजिए तो M.C.D. find out हो जाएगा यहां से from here you can find the value of M.C.D. बड़ा आसान सा कोशन था यह भी heat exchanger का चले next next question की क्या है in for a VCRS cycle the following data is given enthalpy at exit of evaporator दिया हुआ है सबस्वले तो उसका diagram टॉआ कर लीजिए यह है T और यह है S exit of evaporator कितना दिया हुआ है 250 किलो जूल पर केजी ठीक है enthalpy at exit of compressor 300 किलो जूल पर केजी COP3 enthalpy of liquid represent दिया हुआ है for the dryness fraction at evaporator entry evaporator के entry पे dryness fraction आप से पूछ रहा है देखो ध्यान से डाइग्राम ड्रॉपरो पहले यह है आपका 4 1 2 3 यहाँ पर आपको enthalpy दिया हुआ है देखो ध्यान से 250 यहाँ पर आपको enthalpy दिया हुआ है कितना 300 यहाँ पर आपको नहीं दिया हुआ है यहाँ पर नहीं दिया हुआ है तो आपको पता होगा कि H3 equals to H4 होता है और COP equals to हो जाएगा H1 minus H4 by H2 minus H1 तो 3 equals to हो गया H1 की value कितनी है? 250 H1 की value कितनी है? 250 minus H4, fine out करना है by H2, 300 minus H1, 250 कितना हो जाएगा? H4 की value H4 की value आ जाएगी 100 equals to हो गया H3 तो H4 equals to हो जाएगा आपका HF plus X into HG minus HF तो देखो दहांसे HF की value आपको दी हुई है कितनी? 50 ये दिया होगा 100 plus X into HG 250 minus 50 तो ये जाएगा 50 equals to X into 200 तो X equals to निकल गया 0.25 1 by 4 so that is 0.25 बहाँ सिंपल सा कोशन नहीं था क्या? मतब यहाँ पे dryness fraction की value 0.25 होगी चाहिए नेक्स क्रेशन ये भी आपके E.M.S. से था और ऐसे क्रेशन देखे इसे तफ क्रेशन find a COP, the capacity अब इस सब के लिए आपको dryness fraction की requirement थी इसके भी ना काम तो चलता नहीं next question देखे कितना असान सा था एक मास क्रेशन था which of the following is an intensive property density is mass independent sorry density the ratio of two extensive property is always intensive ये तो वो line लिखवाते हैं so that is density चलिए next की तरह बरते हैं देखे दान से consider 1 kg of ideal gas at 1 bar and 300 degree Celsius in rigid and perfectly insulated container CV दिया हुए है बला कि steers से इसको चला रहे हैं और assume that the container does not participate in thermodynamic interaction कोई thermodynamic interaction container से नहीं हो रहा है the final pressure मतलब यहां पर कह रहा है कि V equals to constant तो P directly proportional to T V equals to constant so P directly proportional to T clear अब आप फिर्मल लगा देजिए P2 by P1 P2 by P1 equals to T2 by T1 अब आपको P2 find out करना है तो P2 equals to P1 किना दिया हो वन बार into T2 find out करना पड़ेगा और T1 दिया होई 300 अगर T2 निकल जाएगा तो काम हो जाएगा अब T2 कैसे निकाले हैं तो यहां देखिए consider 1 kg of ideal gas 300 Kelvin CV दिया हुआ आपको steer performs 200 kJ of work आप लिख सकते हैं DQ बड़ाबर DU प्लस DW DQ बड़ाबर क्या होता है DU प्लस DW अब सारे values आपको दिये होएगे देखिए ध्यान से heat transfer होगा नहीं heat transfer होगा नहीं यह हो जाएगा आपका MCV into T2 minus 300 और प्लस W work perform क्या जा रहा है तो 225 ठीक आप लोगी सर्फ minus sign क्यों आ गया तो minus sign इस कहां से आया कि work done on the system है so from here you can find the value of T2 T2 की value कितनी आ जाएगी 600 Kelvin अब यहां लाके put कर दो 1 into 600 divided by 300 so that is 2 bar that is 2 bar अगर आपको आता है question means concept पता है so you can easily solve these type of questions अगर concept पता है तो और concept नहीं पता है तो दिक्कत वाली बात हो जाएगी चलिए आगे बढ़ते हैं एक question और है हमारे पास steam turbine at a steady state 500 kg per second mass flow rate दिया हुआ है आपको m dot steam enters with enthalpy of entry पे enthalpy दिया हुआ है and entropy दिया हुआ है entry पे and expands reversibly to the condenser pressure heat loss occurs reversibly at 500 Kelvin exit enthalpy exit entropy दिया हुआ है तो सबसे पहला तो आप यह लगा देनो formula ds by dt equals to s entry plus s generation minus s exit चुकि flow steady है तो यह खतम generation है नहीं तो यह 0 तो आप लिख सकते है si equals to se si equals to se तो अगर हम चाहँ है तो ऐसे लिखते है m dot si equals to equals to se है ना तो m dot se m dot se और plus q by temperature temperature कितना दिया हुआ आपको temperature दिया हुआ आपको 500 q by 500 तो m dot अगर कामन ले लें तो यह जाएगा si 6.5 minus 6.3 equals to q by 500 तो m dot की value आपको दिया हुआ है 500 यह कितना हो जाएगा 0.2 और into 500 into 500 equals to q तो एक 0 दियो दो इसको 10 हो गया यह नहीं यह 50 52 is a 100 मतब कितना हो जाएगा यह 50,000 मतब यह हो जाएगा आपका 50,000 नहीं सही है ना 500 और यह हो गया आपका कितना 5 to the 10 50 into 2 ठीक है ना अब देखो आप पस क्यों निकल गया आपका अब क्या करो कि यहाँ पर e in equals to e out कर दो e in equals to e out अब e in कितना होगा e in m dot into h1 m dot into h1 जो value आपको पता है e out कितना होगा m dot into h2 m dot into h2 yes or no m dot into h2 plus q और plus w अब सारे values को put कर दो अपला के तो m dot की value कितनी है 500 ठीक है इसको this side कर लो तो h1 minus h2 3500 minus 2500 3500 minus 2500 equals to q 50,000 और plus w तो w equals to यहां से find out हो जाएगा ठीक है यहां से आप w find out कर सकते हैं जितना भी आजाए value 50,000 minus 4500 जो भी आजाए 5000 आएगा ने 5 I think तो इसको आप सॉल्व कर लीजिए अब बन जाएगा तो यह सारे questions थे अपने memory based questions थे मैंने पहले कहा है कि सारे questions memory based है जैसे ही question आजाएगा authentic तो फिर आपको एक authentic solution भी मिल जाएगा तब तक लिए तो टो चर्श ही book for a cubical casting for a cubical casting of side A cylindrical top riser is used cylindrical top rises use करने को कहरा है the top of riser is insulated, बहुत बढ़िया, and then possible riser radius क्या होना चाहिए, देखो, जो अपन question को एक बार समझते है, ये माली जे आपका sprue है, this is what your runner, जो आपको casting दे रखा है, वो किसका है, वो आपका cubical casting है, the casting I think, but your cubical casting is there, this is basically what your cubical casting, ये आपका cubical casting दे रखा है, और इसके उपर, जो आपने riser use क्या है, this is cylindrical riser, this is what your cylindrical riser, nothing but it is top riser, okay, top पे दे रखा है, question में push रखा, question में दे रखा है, और सबसे बड़ी वात ये क्या रखी है, कि जो riser का, जो top है, वो आपको यहाँ पे क्या कर रखा है, वो यहाँ पे insulated कर रखा है, now आपको पता, जब हम molten metal को pour करते है, जब हम molten metal को यहाँ पे pour किया, pour किया, pour क riser की बात करें, तो यहाँ पे तो आपका, जो heat transfer तो होगा नहीं, at this surface, because यहाँ पे temperature difference ही नहीं, तो temperature difference है कहा सर, temperature difference है, यहाँ पे आपका sand होगा, यहाँ पे आपका sand है, temperature difference is only at this, only at the periphery, okay, so now, हमारे जो, अब, अब जो concept यहा है, कि अब जो cylindrical riser का heat transfer, जो हम लेते हैं, in solidification time, time, यहाँ जब आप 14 प्रिंसिपल लेते है, T is equal to V by A का whole square, जो आप लेने वाले है, T is equal to, I think, but your V by A का whole square, यहाँ पे N होता है, for sand casting हम इसको 2 लेते है, so now, अब अगर हम बात करें, कि जो आपका area होने वाला है, जो आपका area होने वाला है, area क्या होता है, जहां से आपका heat transfer होत है, और top riser में निचे से तो आपका heat transfer होता ही नहीं है, so, अब question में यह पूछ रगा है, the top of the riser insulated, then possible riser radius, possible riser radius कितना होगा, possible, this is MSQ question, this is nothing but your MSQ question, now, हमें पता है कि riser की बात करें, to riser का solidification time is more than, must be more than what your solidification time of what your casting, यह अगर मैं limiting condition की बात करू, solidification time of, solidification time of, अगर मैं कहूँ, riser है आपका, solidification time of riser must be greater than equal to solidification time of what your casting, यह होना ही चाहिए, नहीं तो riser किसी काम का नहीं होगा, यह आपको को पता है, so, now, यहां से मैं सहता हूँ क्या, modulus of riser, modulus क्या होता है, nothing but your V by A ratio, V by ratio, modulus of riser is nothing but equal to, greater than equal to, modulus of what, modulus of what, your casting, modulus of what, or casting, यह limiting condition है, यह हमें पता होने चाहिए, because riser तभी काम का होगा, तब उसका, solidification time क्या होगा, जादा होगा, casting से, now, so, what is the, modulus of riser is V by A, V by A of riser is greater than equal to, V by A of casting, और casting कैसा है, my idea, casting का, cubicle, cubicle के लिए आपको पता है, what is the, modulus of, casting is V by A, A cube upon 6 A square, is nothing but, A by 6, is A by 6, now, V by A of riser, V by A of riser is equal to, I think, this is greater than equal to, nothing but, your A by 6, A by 6, now, what is the V by A of riser, is very important, so, अगर हम बात करें, V by A of riser का, riser आपका cylindrical है, और यहां से, अगर हम बात करें, V by A of riser, so, volume is what, pi by 4, d square time h, what is the area, अब हम अरे जो है, उपर और नीचे का area नहीं लेंगे, only this, only this, which is what, pi dh, this is what, your pi dh, this is, generally, in our crisis, generally, हम क्या क्या है, टॉप riser का area लेता है, pi by 4, d square, plus pi dh, clear, यहां पर क्या रखा है, उपर वाला भी क्या है, insulated है, इस बात का आपको तहां रखना है, so, I can easily cut the value of h and h, d by d, pi by pi, so, हम अराम से, यहां पर लिख सकते है, V by A of riser, V by A of riser is nothing but your d by 4, इसे put करता है यहां पर, तो d, nothing but your d by 4 is greater than equal to what, your A by 6, अगर d को लिखें, इसके आगे करता हूं मैं, इसके आगे solution करता है अगर, my dear, जहां से देखेगा, d is nothing but what, your 2R by 4 is greater than equal to A by 6, so, यहां से हम कह सकते हैं, यहां से हम कह सकते हैं, यह हो गया आपका 2, okay, यह हो गया आपका 2, so, यहां से हम कह सकते हैं, R is greater than equal to A by 3, R जो है, जो आपका radius riser का, वो greater than equal to A by 3 होना चाहिए, यहां तो बराबर हो यह उससे बड़ा हो, तो just what is the correct answer, A by 3 and A by 2, A by 2 is nothing but greater than A by 3, so, हम कह सकते हैं, so, B and C is the appropriate answer for this question, this is MSQ question, it is very beautiful question, my dear, so, अब हम बात करते हैं, आगे, next question क्या, so, what the next question says, now, it is very easy question from welding, देखे, आपका welding से पहले भी question आया था, in the follow session and in the afternoon session, welding से कोचन आया, यह बहुत easy question है, maximum ऐसा question तो मैंने कई बात करा रहा है, class में, maximum power पूछा है, अगर maximum power की बात की जाए, then, open circuit voltage नहीं बात यह वी बात की जाएगा, और short circuit voltage भी आपका, I by 2 हो जाएगा, और आपका, I is the R gap, L is the R gap, my dear, आपको power पूछा है, power is नहीं बात V multiply by I, अगर maximum condition में बात करें, maximum power condition की बात करें, तो V is नहीं बात OCV upon 2, open circuit voltage upon 2, and short circuit current upon my dear 2, so, power is नहीं बात यह 50 multiply by 500, okay, so, now, 25,000, in, आपको किलोवाट पूछा है, किलोवाट अम्पर में तो यह आपको पता होगा, यह तो होगा, आपके वाट में होगा, so, यह होगा, आपको 25 किलोवाट यह किलोवाट अम्पर हम कह सकते हैं, 25 is the correct answer, it is very easy question, clear, so, now, move to the next question, now, it is the form, again, metal cutting, आपके जो सुबवाट चनी था, फॉर्ण सेशन उसमें metal cutting question आया, और यह आपका afternoon session है, इसमें भी आपका जो metal cutting से question पुछा गया है, so, what the question says, in a orthogonal machining, in a orthogonal machining, thrust force and cutting force, I can say, cutting force are equal, means, Fc is equal to your Ft, thrust force and cutting force are equal, and orthogonal rake angle, alpha आपका 0, shear angle आपका, it is 5, 15 degree and width of cut, W आपका 2 mm and the shear strength, tau आपका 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 500 mega Pascal, 500 mega Pascal and unkit chip thickness आपका, T1 is equal to 0.5 mm, then find the cutting force, then find the cutting force, map the cutting force, it is very easy question, आपका कारना क्या है, आपका आपको just cutting force आगर आपका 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 of a PA 0 wrakha है, तो आप आप आपका सक्ता है, from the merchant circle, Fc is equal to nothing but your N and your Ft is nothing but your, equal to your friction force, clear, so, यह iki हम देख सक्ते हैं, so, आपका física some स्टा है, F S is what F C cos phi F C cos phi minus F T sin phi minus F T sin phi आपने 4 equation पढ़े होगी F N F S F N की आपे F S का जो equation वो आता है F C cos phi minus F T sin phi तो यहां से आपको F S find करना है और यहां से मैं बात करूँ F C cos phi और F T और F C आपको बराबर दे रखा है तो F T के जगे मैं F C लिख दूँ, sin phi तो यहां से F S is equal to my dear F C cos phi minus sin phi और phi का value बड़े ही pair के साथ आपको question में दे रखा है So now अगर मुझे cutting force find करना है, यह वाला चीज find करना है तो मुझे F S चाहिए, मुझे F S चाहिए, because आपको 5 दे रखा है So F S को find करने के लिए आपको, जब भी आपको F S find करना होगा question में shear strength दे रखा है होगा So यह भी same question, आपको दे रखा है shear strength, shear strength क्या होता है my dear F S upon W T 1 upon sin phi W T 1 upon sin phi So what is the value of F S is tau S multiply by W T 1 upon sin phi So what is the value of F S This is nothing but your 500, this is what your 500 multiply by W is the 2, T 1 is 0.5 upon sin phi So what is the value of shear force, shear force का वल्यू कितना हा है For calculation, from calculation the shear force value is given 1931.85, 1931.85 Newton So now, put करेंगे value को आपको से रिकालेंगे So what is the value of F S, F S is nothing but your F S is nothing but F C So F S का विल्यू आपको निकाल चुके हो So हम देख सकते हैं, what is the value of F S is nothing but 1931.85 is equal to F C Cos 5 का विल्यू आपको पता है It is nothing but your 15 minus sin 15 So यहां से हम equation को put करके, we can easily find the value of F C So what is the value of F C is 2732.04 Newton So this is the question for metal cutting जो की आपके पोर्नून session में पुचा गया तार आफन दोनो में पुचा गया It is a very formula based question So come to the next question So now for material science question in gate 2022 SAT 2 is like that Consider a phase diagram between A and B between A and B in which all the solidus and liquidus lines are straight line You all know that what are the solidus and liquidus lines Basically this is your solidus line This is solidus line clear So this is what we call straight This is what we call straight And this is what we call P B ascent diagram We also call phase diagram So eutectic temperature This is what we call you and your eutectic point Clear? And here you see temperature It is what? Eutectic temperature Because of easy melting You all know that Liquid is directly committed to solid So now Eutectic temperature is 400 degree celsius Eutectic temperature is nothing but 400 degree celsius And at 30% B At 30% B Here you see A and B In this direction It is weight percent of B So now What does the question ask? The pure A has melting temperature of 700 degree celsius Concentration of 15% B Poured at 800 degree celsius What is the solidification range? This is basically casting question Casting question Casting question Casting question Casting question I am saying Casting Pouring temperature That is your 800 degree celsius It is not melting It is not melting point temperature You know Because in casting Pouring temperature Is much more than Your melting point temperature This is because of Degree of super heat So now This is your 800 degree celsius And here We will see If I am making a line Just like that Here I have made a diagram In front of you This is just your A-B diagram Which you can see So now Now we will consider Here This is basically A Here 100% A 0% B Here 100% B And 0% A It is clear So now If we talk about it Here What is the solidification range? What is the solidification range? So you know You know What is the pouring temperature? If we get the water What is the melting point? So this reason This is basically The reason of phase change What is the phase change reason? Where you have solid And here You have liquid You can see This is basically what Your solidification range Because you know In your casting For pure metal This is basically What your triple Basically Temperature and time graph This is Tp This is Tm This is Tf And this is T0 This is basically called What is your solidification range? So here So this is Your solidification range This is your question This is your question How much value is it? What is the solidification range? So my dear It is nothing but a geometric question It is not a matter of science question It is a geometric question My dear Can you see You can see If I do a straight line If I do a straight line Then you can see Two triangles Here are basically Two similar triangles Are there It is one triangle Okay This is your one triangle This is a small triangle This is this Okay This is what small triangle You can see If I talk about point This is point A This is point B This is point C Point D And point D If we talk about two triangles If we talk about two triangles So here आप आप देख सकते हैं एक तो 1 B and C bigger triangle अज़ छोड़ा triangle की बात करें A, D, E ओके तो यहां से हम अगर इस particular मालीजी मैं यहां पर temperature की बात करता हूं मालीजी यहां पर temperature जो X temperature है आप आराम से दोनों ही triangle को equivalent करके the value of X को आप आराम से fine कर सकते हैं ओके, so कैसे fine करेंगे सर? 700 minus X upon what? यह 15 यहां आपको 15 दे रखा है तो यहां से कह सकता हूं मैं कि छोटे बाद triangle की बात करूं तो वहां से 700 minus X upon यह कितना है 15 जिसमें equivalent करता हूं तो triangle को और यहां से देखें आपन यहां से देखें आपन, so basically X minus what? 700 minus X और यहां अगर बैट triangle की बात करते हैं तो यह आज़ाएगा 300, basically 300, 700 minus 400, 300 upon this range, this is basically what? 30% so 30, तो यहां से X के मैं रिखालता हूं value तो आएगा 550 degrees Celsius, okay? This is what your 550, तो यहां पे जो आपका temperature आपको नज़ना रहा है, वो कितना है? it is nothing but your 550 degrees Celsius, तो पूचा है, what is the solidification range? solidification range क्या होगा? इसका और इसके बीच का temperature कितना होगा सर? यहां पे 400, यहां पे 500, यहां पे 500, तो यहां पे आपको नज़ना है? so what is the range of temperature is nothing but your 150 degree Celsius, 150 degree Celsius, it is the correct answer for this question, 150 degree Celsius, it is just a geometric question, nothing but, now, so this is for material science, so the following session था, उसमें भी आपका question पुचे था, material science से, और अभी भी आपको यह question पूचा है, लेकिन यहां पे आपको simple question पूच लिया है, both the questions are simple, okay, this is basically geometry based question, now, so come to the next one, come to the next one, this is a very, quite easy question, काफी बार एक्जाम में आचुका है, गेट एक्जाम में, पूच यहां में, पूच दे रहा है, और इंक्लूड एंगल आपको दे रहा है, अगर डामेटर की बात करें, तो this is basically what, P by 2 sec alpha by 2, it is easy formula for that, P by 2 sec alpha by 2, काफी सारे हमने लिमिकल से लगाएं इसके ओपर, और कहीं ने कहीं, प्रिमिश बाद चुका है, तो what is P, is 4 by 2, 4 by 2 sec alpha की value 60 है, तो 60 by 2, so we find the best y diameter size is nothing but your 2.30, 2.30 mm is the correct answer, 2.309, आप 2.31 B से लिख सकता है, इसमें कोई थमस्या नहीं है, so it is very education from the metrology in the second shift, now, sorry, from the, yes, from metrology itself, now, again, this is very easy question, ask from the metrology in the second shift, ये बोल रखा है, it is very easy question, my dear, a sharp size 24, minus 0.04, minus 0.07 and whole size 25, plus 0.02, minus 0.00, आपको match करना है, list 1 and list 2, now, simple method लगाते हैं, अपर, this is what your basic line size, अब माल लेते हैं, this is the baseline 25, इसे लेते हैं, अगर मैं यहाँ पे whole की बात करता हूँ, this is basically what 25 mm, now, अगर मैं यहाँ पे whole की बात करूँ, whole का क्या है, 25.02, this is a whole basis system, because lower limit of all is what, 0, basically 25, so lower dimension is what, 0, for whole, so that it is called as your whole basis system, so now, this is nothing but your whole, माली जी, यह आपका whole है, okay, this is your whole, so whole का जो अपर limit है, this is your whole, now, whole का जो अपर limit दे रखा है आपको 25.02, 25.02 and lower कितना है, आपका 25 ही है, now, अगर मैं शाफ की बात करता हूँ, अगर मैं शाफ की बात करूँ, 25.02 upper limit है, sorry, 25 minus 0.04 upper limit है, 25 minus 0.07 is lower limit है, तो यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ, माली जी, यह आपका shaft है, माली जी, this is one be your shaft, अगर यह शाफ है, तो मैं यहाँ पे बड़ ही आसानी से लिख सकता हूँ, सर, यह कितना होगा, यह कितना होगा, मैं कह सकता हूँ, this is 24.96, 24.96, this is 24.93, तो यहाँ से हम बात करें, so, this is what, this gap is what, 0.04, this is 0.04 and what is the tolerance for shaft, shaft के लिए tolerance के तना आगया, what is the tolerance for shaft, is nothing but 0.03, 0.03, and what is the tolerance for your hole, what is tolerance for hole, is given that 0.02, आप दे सकता है, 0.02, so, पुचा है, what is the allowances, what is the allowances, what is the allowances, in, आप दे सकता है, it is clearance fit, it is what clearance fit, because this is hole, and this is sharp, आप दे सकता है, hole is bigger than shaft, then it is called a clearance fit, and in clearance fit, allowances is what, maximum clearance is basically what, the allowances, sorry, minimum clearance is basically what your allowance is, ये क्या होगा, आपका allowances होगा, this is basically what your allowance is, in interference fit, maximum interference, and in your clearance fit, your minimum, basically clearance is what your allowance is, हम से समझ सकता है, so now, this is your allowances, this is what your allowance is, so, what is the value, what is the value of allowances, my dear, क्या value है, allowances का, आदे सकता है, it is a 0.04, it is 0.04, so now, P का होगा आपका 3, P का होगा 3, then Q, Q is what, maximum clearance, what is the maximum clearance, what is the maximum clearance, this is the maximum clearance, this is the maximum clearance, so what is the value of maximum clearance, अबसे बड़ा होल, ऐसा आपका छोटी साफ्ट, यह क्या होता है, आपका, maximum होता है clearance, so what is the maximum clearance, so Q का हो गया, कितना है maximum clearance, is equal to, 0.02, plus 0.04, plus 0.03, it is nothing but, it is nothing but 0.09, so Q का हो गया, 0.09, क्यों का हो गया, आपका 1, last बसता है, आपका R, maximum material limit of hole, अगर maximum material के बात करूँ, hole में, सबसे चोटा hole होगा, वो ही क्या होगा, आपका maximum material condition होगी, okay, सबसे बड़ा hole होगा, तो minimum material condition होगी, इसका ultra shaft में होता है, तो आपको hole पूचा है, hole के लिए, maximum material condition क्या होगा, सबसे चोटा hole, okay, सबसे बड़ा hole सा है, 25, यहाँ पर बात करें, तो सबसे smallest hole है, उसका size कहा है, 25 mm, 25 mm, so R का होगया, आपका 4, so correct answer is, P का 3, Q का 1 and R का 4, it is one mark question, it is one mark question from metallurgy, it is very very easy, it is very very easy question, asked in detail, so now, coming to the next question, which machining process, which machining process involves, which machining process involves, the melting of metal, it is very easy question, कौन सा machining process जो है, वो आपका melting कर रहा है, basically, it is non-traditional machining methods, all are like EB, LBM, ECM and EDM, जापे भी थरमल एनर्जी लगरीये, THEY ALL are basically, what? contribution of melting of material, So, हम कह सकते है, EB, में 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 मैंटिं होगा, इस वेरी ट्रू, LBM में मैं मैं में में मैं निटिं उग होगा, it's very true, EDM में में मैं बेलिवा होगा, due to spark, due to work and spark, but ECM में आपका मेल्टिंग नहीं होता है त्यासे देखेगा इलेक्ट्रो केमिकल मशीनिंग में क्या होता है आपका दू फारादेश लो मस्ट रिमूवल होता है आपका मेल्टिंग यहापे नहीं होता है वो आपका पता है जो मस्ट डिसोल डिसोल्विंग आपका मेल्टिंग नहीं होता है वो आपका पता है जो मस्ट डिसोल्विंग आपका मेल्टिंग आपका मेल्टिंग आपका मेल्टिंग आपका मेल्टिंग आपका मेल्टिंग आप for this question it is the kind of MSQ question now come to the next one it is again very easy question which one of the following cannot cannot please attention on it cannot push a cannot impart the linear motion consul linear motion impart nahi karega so aapko pata hai aapka ball screw b linear motion impart karta hai lead screw b linear impart karta hai linear motor b impart karta hai to cannot push hai to what is the correct answer is chain and sprocket is the correct answer but yeh joh aapka a system hai wo linear motion impart nahi karta hai it is very easy question so now coming to the next question in a horizontal slab milling it is from the milling there have got depth of cut depth of cut is nothing but capital D by 2 diameter by 2 or F cover the rakhah hai force per tooth force per tooth aapko dhe rakhah hai it is nothing but F is F is F is F is F is K T C W K T C W and depth of cut is nothing but diameter ka aada aapko dhe rakhah hai ok so F is F is what force per tooth na D is the cutter diameter D ka value aapko dhe rakhah hai it is two hundred mm so I can say what is depth of cut is 100 mm it is 100 mm ok and k is the specific cutting force joki aapko dhe rakhah hai 10 newton per mm square width of cut aapko given hai it is nothing but 100 mm cutter rpm and dhe rakhah hai aapko 100 number of teeth aapko dhe rakhah hai 4 feed aapko dhe rakhah hai this is value of F f aapko dhe rakhah hai it is nothing but 1000 mm per minute 1000 mm per minute aur bola hai maximum cutting force kya ho ga maximum cutting force aapko kya ho ga jaha joh aapka tc hai wo kya uncut chip thickness hai to firstly we have to find the uncut chip thickness in slab milling so what is the formula for that so uncut chip thickness is equal to what 2 F upon NZ number of teeth unroot small d upon capital D small d upon capital D so here we have to keep values here so 2 times capital of kya hai what is the table speed is nothing but your it is nothing but aapko 1000 mm per minute it is nothing but the value of F multiply by n it is clear so upon upon n ka joh value hai F to multiply by 1000 upon n hundred number of teeth given in question is 4 is 4 na under root small d upon capital D kita ho ga small d upon capital D is nothing but 1 by 2 nothing but 1 by 2 because 100 upon 200 is equal to 1 1 by 2 so yaha say uncut chip thickness joh hai hai chip thickness nikaalne ke baat karo chip thickness kya ho ga it is maximum chip thickness it is maximum chip thickness because by default it is maximum chip thickness minimum is basically zero okay so now tc is what what is the value of tc what we find is 3.53 mm 3.53 mm 3.53 mm 3.53 mm so now we are ready to calculate the force are ready to calculate the force the maximum force okay the force ke value ktc times w so force is nothing but your k k ka value apko dya rakha hai 10 newton per m square multiply by tc we have taken 3.53 mm 3.53 mm and what is the value of width width is nothing but your 100 mm 100 mm so what is the value of f is nothing but your 53.53 kilo Newton 3.53 kilo Newton is the correct answer now it is given in feed per tooth so it is also the maximum force consider to be maximum force is like 3.53 kilo Newton you not have to multiply with the number of teeth because this is the maximum force okay so 3.53 is the answer is correct if this data is correct clear so so now it is basically they are the memory based question from the production engineering so thank you so much guys i hope you like this session so aapko kaini gai help pili hogi and all the best for your results thank you so much hello friends welcome at engineers academy youtube channel my get paper ho chuka hai or kai na kai yadhi paper ka analysis kiya jaya so my mechanical ki baat karun ga to paper one ki compare me yadhi paper two ko my baat karta hoon us me bhi strength of material ki baat ki jayegi to paper two me strength of material se question kuchh asan dikha hai as compare to paper one se to chaliyye us question ko dhekhte hai solve karne ki kofis karte hai kaife question puchhe gai yadhi designing ka question ho machine design ho ya strength of material ki baat karte hai to chaliyye start karte hai is case me yadhi sabse pahle yadhi may baat karta hoon to haemara joh first question dhekne ko mila kuchh is taraf hi diya hua hai the stress tensor representation sigma x is equal to 3p sigma y is equal to minus 2p and tau xy is equal to root 2p yeh condition aapko diya gaya hai if syt is 350 newton per mm square then find the value of p according to maximum distortion energy theory according to maximum distortion energy theory please hand dengue kuchh bacho ka yeh bhi kaanah tha ki aapka sigma y plus 2p clear hai kuchh bacho ka kaanah tha minus 2p hai toh is liyeh is case meh mein minus 2p lekar solve kar raha hong similar procedure se hum plus 2 plus 2p bhi lekar solve kar saktay hai answer aapka differ kar jayegah pahle question ko saamaj liyeh ki yeh kaanah kya chaara hai aur kafe aapko work karna ho ga yeh kuchh aeisa kaanhi hai yadhi is case meh diffuse sigma xx please focus karen geh yeh yeh aapka sigma yy hai and this is tau xy clear hai this is tau xy agree karten hai sigma xx ka value hai aapka 3p and sigma yy hai aapka minus 2p tau xy ka jo value dee raha hai this is root 2p agree kar raha hai clear hai toh mein is condition ko dhyaan meh rakte huyeh is question ko solve karonga toh saabse pahle aapko pata hai ki maximum distortion energy theory kya hai to maximum distortion energy theory jis ko am loog md et bhi bolte hain aur ishi theory ko am loog von mrs theory ke naam se bhi bolte hain jho duck kail material ke case me generally hum use karate hain toh aapko yaha bataya gya hooga this is sigma 1a square plus sigma 2a square minus sigma 1 sigma 2 less than equal to asyty in chi square yeh aapka formula hai agree karate hain clear hai yaha taak chijayi fomaj meh aarhi hoongi ab aapko kya karna hai yeh toh aapko pata chal gaya factor of safety nahi diya hai toh one lenge kya asoi t ka value aapko dhiya hua hai yeh value kitna hai ji this is 350 n nahi dhega toh one lekar hum kama karengi problem hai ki sigma 1 kitna sigma 2 kitna iska knowledge hume nahi sigma 1 sigma 2 maximum principal stress minimum principal stress ka kaani hai ab if condition meh aap nikal fakta hai ki sigma 1 kitna hooga aur sigma 2 kitna hooga nikal lehen ya put kar dhe easily aap value ji nikal sakta hai clear hai toh chaliyayi isko find karate hain aapko pataya gya hooga sigma 1 2 ki adhi mai bata karu toh aapko pata hai ki sigma x plus sigma y by 2 plus minus 1 by 2 root under sigma x minus sigma y ka whole square plus 4 tau square x y yeh aapka maximum or minimum principal stress nikalne ka tariqa hai is case meh aap value easily put kar sakta hai hai aapko sigma x dhiya gya hai aur sigma x ka value kitna hai ji this is 3p and sigma y minus 2p hai toh this is 1 by 2 this is 1 by 2 root under sigma x aapka 3p hai minus of this is minus 2p clear hai toh ka value toh ka value yeh aapka value kitna aapka root 2p hai toh ka value kitna aapka root 2p plus minus 2 plus minus 1 by 2 this is 3 or a5 25p square plus 4 toh ja 8p agree करते होंगे ये 2 हो जाएगा 8p square ये आपका sigma 1 2 है इसको solve कर लेते है sigma 1 आ जाएगा और sigma आपके 2 आ जाएगे जब इसको आप solve करेंगे तो p के term में ये value आपका कितना आना चाहिए तो this is 25 plus 8 जब आप root लेंगे divided by 2 तो ये value आएगा approximately this is 3.375p and जब minus कर रहे होंगे तो ये value आ रहा होगा minus 2.375p ये आपने दोनों condition यहां find कर लिये अब इसको क्या करना है आपको put करना है अपने basic equation में और equation क्या है आपका sigma 1 square plus sigma 2 square minus sigma 1 sigma 2 left than equal to a sy tyn का whole square आप इस condition को put कर दे है यहां तो this is 3.7 this is 3.375p का whole square plus this is minus of 2.375p का whole square minus sigma 1 sigma 2 यदि आप लिखेंगे तो this is 3.375p into minus 2.375p this is left than equal to 300 by n का 1 मान लेते हैं n को आप 1 मान लेंगे ध्यान देंगे और इसको square कर देंगे यह काम करते हैं इसको detail में side में easily कर लेते हैं clear है बात है यहां easily करते हैं ध्यान दें आपको लिखना है sigma 1 square plus sigma 2 a square minus sigma 1 sigma 2 left than equal to a sy tyn का whole square तो जब इनके values को आप रख रहे हैं तो this is 3.375p का square plus this is minus of 2.375p का whole square minus sigma 1 sigma 2 का values रख दें तो overall यह plus हो जाएगा clear है तो यह आएगा this is 3.375p into this is 2.375p 2.375p less than equal to 300 check कर लेंगे values कितना है 350 तो यह value है this is 350 by 1 का whole square यहां फे आपको P चाहिए P बताएं कितना आ रहे है clear है में लिए concept यह था कि values निकालने आपको आना चाहिए जब इसको आप solve करेंगे तो यह value एप्रॉक्स आएगा this is 70.06 newton यह value आना चाहिए this is 70.06 newton तो I hope फो यह चीजें समझ में आई होंगी simple concept था मैं लिए आपको focus इस पर करना है principal stress के formula और यहां से values और इसको यहां पर replace करना है clear है चलिए आगे बढ़ते हैं अगला जो concept पुछा गया please focus करेंगे इस case में यह आपको कुछ FA question दिया गया है torson से related यह question है यहां पर आपको parallel arrangement की मैं बात करता हूँ एक solid shaft है एक hollow shaft है मैंने solid को one माना है hollow आपका two है clear है as shown in the figure is subjected to torque T इस पर एक torque T आया है माल लिजे ऐसे torque T आया है it is given that आपको G1 by G2 का ratio दिया है मतलब एक तरफ से solid shaft upon hollow shaft का यह value दिया हुआ है three one को मैंने solid मना यह solid है clear है और यह आपका hollow वाला part है agree करते होंगे find the ratio of maximum shear stress of solid shaft to the hollow shaft आप से simple भाफ हमें मैं जाना चाहता हूँ कि maximum shear solid में कितने आएंगे divided by maximum shear आपके hollow में कितने आएंगे यह पूछा गया है clear है तो इस case में आपको यह value निकाल ला है आई होपफो चीजें समझ में आ गई होंगी question पर ले clear करना ज़रूरी है इस question के करने के बहुत फारे तरीके हैं clear है आपके पास torfen formula होता है this is t by j tau by r is equal to g theta by r clear है आप यहाँ पे चाहें तो यह concept जानते हैं कि यह parallel arrangement है कैफे arrangement है जी यह parallel arrangement है और जब भी parallel arrangement होगा जब भी आप parallel arrangement लिखते हैं तो आपका जो angular twist होता है solid में और hollow में वो आपका same होगा rotation जो दिखेगा वो same दिखेगा यह दोनों एक साथ parallel है यह जितना rotate करेगा यह marker उतना ही मेरा हाथ भी rotate करेगा तो दोनों का theta same होता है series में summation चलता है यहाँ पे आपको theta same होगा अब आप चाहें तो किसी कोई quit कर सकते हैं मैंने इनको एक साथ ले लिया तो tau कितना आया जी g theta r y l एफे बोल सकते हैं चलिए यदि यह चीजें समझ में आ गई होंगी तो इसको एफे समझते हैं कि tau of solid divided by tau of hollow लिख सकते हैं और अभी आपने shear निकाल रखा है g अराम के देख लें g theta r by l तो आप बोल सकते हैं g of solid theta of solid r of solid l of solid divided by g of hollow ध्यान देंगे this is g of hollow theta of hollow r of hollow divided by length of hollow तो यहाँ पर आप easily इसको एफे लिख दें g of solid theta of solid r of solid divided by length of solid और यह उपर चला जाएगा length of hollow divided by shear modulus of hollow angular twist आपका hollow का और r hollow का यही काहनी है फिर्ट मेरा कहना है किस किस में length solid length hollow सेम है length आपको एक तरफे दोनों के लिए सेम है यह length दोनों के लिए सेम है आगे चलते हैं तो ध्यान देंगे parallel arrangement होने के कारण theta same होगा parallel arrangement के कारण theta same होगा तो काहनी कहां पहुँच गया g of solid upon g of hollow into r of solid upon r of hollow बोल सकते हैं तो इस condition में आप easily replace कर सकते हैं g of solid और g of hollow का ratio दिया हुआ है 3 तो इसको आप यहां 3 रख दो अब r of solid और r of hollow देखो यदि मैं यहां r की बात करता हूँ please focus करेंगे तो इसका diameter r लो चाहिए diameter के sense में लो यह d है और यह 2d है तो solid का diameter d है और hollow का क्या है जी? 2d का है तो यदि हम diameter के sense में ही लिख दें तो solid का d है और hollow के कितना है? 2d है तो radius के sense में भी change कर फकते हैं तो यह value आ गया 3 by 2 और approximately this is 1.5 क्या आ गया जी? 1.5 एक तो तरीका यह था solve करने का जो सबसे simple तरीका था दूसरा option आपके पास क्या होता? कि हम equation लिखते tyj is equal to top ir और यहाँ पे कहानी को relate करते tyj into r लेकिन यह एक तरफ ए लेंदी प्रॉफेस हो जाता क्योंकि पहले torque का भी ratio आपको पता करना पड़ता कि solid में कितना torque आ रहा है और hollow में कितना torque आ रहा है तो बेश तरीका है इस तरह के question क्लास में already discuss किये गए हैं तो आप easily समझ में आ रहा होगा question में approach आप कैसे भी करें question के लिए रहा है, यह condition कुछ इस तरह से दिया गया था चलिए आगे बढ़ेंगे, अगले question के तरह बढ़ते हैं तो यह question FA देखने को मिला यह question थोड़ा फ़र tricky है question में तो कुछ नहीं है लेकिन tricky है और question के करने के बहुत फ़ारे तरीके हैं figure below show that two types of loading यह दो तरह कर लोडिंग आपको दिये गया है अच्छी बात है on an element if both the loading are used at the same element मतलब दोनों loading एक ही element पे आ रहा हो पहले A आ रहा है बाद में F A आ रहा है तो आपको बताना है कि normal A stress X direction में कितना आएगा जैसे माल लेजे यह हमने X fixes गोल दिया और यह आपको हमने Y axis गोल दिया तो X direction में normal A stress total कितना आ रहा है बात question को फमझेंगे एक body पे एक बार loading A F A दिया गया एक बार A F A loading दिया गया body same है तो इस case में यदि हम लिखना चाहेंगे तो इस case के लिए यदि हम figma X लिखना चाहें कि figma X fix कितना आ रहा है तो पहले का तो sigma आ रहा है यह to confirm है इस body का कितना आ रहा है जी sigma आ रहा है अब यह कैसे जाने तो इसके दो तरीके हैं या तो इसको transformation से हम तोर देंगे या otherwise आपके पास option है कि इसका आप more circle बना लें तो इस case में यदि more circle बनाएंगे ध्यान दिजेगा तो ये coordinate मैं लिख दूंगा यहाँ पर this is sigma,0 और यहाँ का coordinate 0,0 तो इस case में यदि more circle बनेगा तो more circle एक रफे sketch में कैसे दिखेगा तो more circle आपको कुछ इस तरह से दिखने वाला है यदि एक रफे sketch में more circle मैं आपको दिखाओं तो more circle कुछ इस तरह से दिखना चाहिए यदि मैं बात करता हूँ तो more circle आपको कुछ इस तरह से दिखेगा क्लियर है तो यह आपका पॉइंट है कुछ इस तरह से यह आपका सिग्मा है यह आपका माइनस सिग्मा है यह आपका टौ है और यह आपका माइनस टौ है एगरी करते हैं यह आपका सिंटर है यदि मैं कोडिनेट्स की बात करता हूँ तो यह आपका सिग्मा कॉमा जीरो होग और यह आपका 0,0 होगा और यह सेंटर है क्लियर है बात है यहां तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए इस केस का हमने मौहर सरकल ड्रॉ कर लिया लेकिन मैं आपके यह जानना चाहता हूं कि यह यहां पे 45 डिग्री गया है ध्यान देंगे इस प्लेन पे यह 45 डिग्री तो इस प्लेन पे यदि मैं दिखाना चाहूं फोकस करेंगे तो यह मेरा यदि प्लेन है माली यह मेरा यह प्लेन है इस पे मैं दिखाना चाहूंगा तो वो कहां दिखेगा जी उसमें 45 है यहां 45 है तो मौहर सरकल में डबल चले जाना है उसी सेंस में तो यह कानी यहां पह कान ही है यह मेरे को चाहिए क्लियर है यहां का normal कितना होता है जो center का coordinate होता है center का coordinate कितना है जी sigma भाइ 2 comma 0 तो यह normal कितना हो जाएगा पार्ट और यह तो आपका radius वाला पार्ड है एगरी करते हैं फिर हूं एस प्लेन पर आपको 45 फाइब डिग्री जाना था क्योंकि एक फेक्सिस तो इधर ही है ना फर तो मेरे को इसी में तो जानना है यहीं का तो वैलू जानना है न कि यह वैलू कितना आएगा तो हमने कुछ नहीं किया यहां 45 बोल रहा है तो इसकेस में उसी प्लेन पे 90 चले गए 90 गए तो यह वाला जो प्लेन मिला इस पे नॉर्मल कितना इस पे आपका नॉर्मल कितना रहा इस पे फोकस करना है तो यह नॉर्मल कितना होता है फेंटर का कॉडिनेट ही तो होता है यही तो नॉर्मल है यही तो नॉर्मल है जो इधर दिखेगा तो कितना दिख रहा है सिग्मा बाई टू कि यहां पे आप easily लिख सकते हैं this is कितना आ जाएगा this is 23 sigma by 2 यानि 1.5 sigma clear बात है 1.5 sigma तो इस तरह पे इस question को आप लोग solve गर सकते हैं simple question था बफ आपको थोड़ा फा ओरिएंटेफन और इन चीजों को समझना होगा तो चलिए thank you very much कि अब लोग बात करने वाले हैं जो afternoon में पीपर हुआ था उसमें theory of machine mechanics और industrial में कौन-कौन से questions पूछे गएते और उनके solutions कैसे होने चाहिए तो स्टार्ट करते हैं from theory of machine अगर मैं बात करूँ वेटा theory of machine से अगर मैं आप पर डिस्कुस करो theory of machine का जो पहला question है वो बेसिकले हम से पूछा गया है balancing से देखिए क्या है question थोड़ा सा मैं आपको बताता हूं यह आप पर यह बोल रहा है balancing mass है 1 kg है ठीक है थोड़ा सा और भी information इसके बास बारे में गिवन है two masses of 1 kg मतलब यह भी 1 kg है और यह भी 1 kg है at a radius of 1 cm मतलब इसके लिए भी 1 cm और इसके लिए भी 1 cm is placed same placed in same plane at angle of 90 degree यह angle 90 degree होने वाला है as shown in the figure below the balancing mass required for static balancing is root 2 kg यह given आपके पास में the radius at which balancing mass is required will be देखे क्या तरीका होता है अगर मैं यहापर बात करूँ इस mass number 1 के लिए m1 r1 आप find करेंगे sir m1 कितना है 1 kg radius r1 कितना है वो भी 1 cm तो यह आगया 1 kg cm अच्छा इसके लिए अगर मैं बात करूँ बेटा m2 r2 के लिए तो m2 कितना है 1 r2 कितना है 1 तो यह आगया 1 kg cm तो basically यह m1 r1 जो है यह इस direction में वो force लग रहा है m1 r1 omega square तो omega को हमने ठा दिये कि वो सब के लिए सेम है तो m1 r1 को अगर आप project करेंगे यह आपर तो basically इसका जो vector आएगा वो इस direction में आएगा और यह कितना होना चाहिए 1 इस पर perpendicular m2 r2 यह कितना होना चाहिए यह भी 1 यह क्या है 1 kg cm यह कितना होगा 1 kg cm जो balancing mass आप लगा रहे हैं उसके लिए mb rb जो है वो कुछ ऐसा होना चाहिए mb rb क्योंकि यह angle जो है 90 degree है आपकोस आप बोल सकते हैं 1 square plus 1 square equals to mb rb square आप देख सकते हैं यहां से mb कितना आपके पास root 2 square करेंगे तो कितना जाएगा 2 अगर आप करें यहां पर rb तो rb हमें नहीं पता 1 plus 1 is 2, 2 से 2 cancel out होगा तो rb जो आ रहा वो भी कितना आ रहा वेटा इसका मतलब आपको 1 cm के उपर यहां पर balancing mass लगाना पड़ेगा जिससे क्या होने वाला है जिससे क्या होने वाला है यह जो आपके पास में दो masses दिये गए यह क्या हो जाएगा completely balance हो जाएगे देखिए questions जो है वो memory base है अगर data exactly यही रहा होगा तो आपका अंसर होना ची 1 cm लेकिन अगर data आपका बदल गया होगा तो आंसर भी यहां पर बदल जायागा चलिए सो इस तरह के question मैंने आपको करवाया आपको याद होगा मैंने class में आपको दो नहीं कम से कम तीन से चार मास लगा कि उनको balance करना सका है सो मैं आपसे expect कर सकता हूँ कि यह question आप वहाँ पर बिल्कुल सही करके आए होंगे अब बात करतें बेटा next question next question जो है यह 4 बाल linkage का question है इस 4 बाल linkage में आपको angular velocity ratio theorem यूज करने थी देखें आपको क्या बताया गया है आपको सबसे पहले यहाँ पर यह link number 1 है यह बेटा आपका link number 2 है यहाँ पर एक pin है यह link number 3 है यहाँ पर एक pin है यह link number 4 है यहाँ पर भी pin है सबसे पहले आप यहाँ पर eye center find करेंगे 1 और 2 यहाँ पर मिल रहा है इसे बुला जाएगा I 1 2 2 और 3 यहाँ पर मिल रहा है इसे बुला जाएगा I 2 3 3 और 4 यहाँ पर मिल रहा है इसे बुला जाएगा I 3 4 1 and 4 मिल रहा है इसे बुला जाएगा I 1 4 सो बिसी कलिए अगर मैं बात करूं यहाँ पर बेसिकलि अगर मैं बात करूँ बिटा यहाँ पर तो I12, I23, I34, I14 यह चार आपके पास में I-Center है जो आपको मिल गए हैं अब हमें find करना है I13 and I24 तो I13 अगर आपको locate करना है तो आप देखेंगे आपर link number 2 and link number 4 कहां पर intersect कर रहे हैं तो exactly यह आजाएगा I13, I24 अगर आपको locate करना है तो आप देखेंगे link number 1 जो की ground है और link number 3 यह दोनों कहां intersect कर रहे हैं यह बन गया आपका I24, तो आप देखेंगे यह 6 I-Center अगर आपके सा 4 आपको find करना है तो आप कहेंगे 2 and 4 की बीच में अगर मैं angular velocity ratio theorem लगा हूँ तो मैं यह आप लिखूंगा omega 2 I12 I24 equals to omega 4 I14 I24 तो omega 2 की अगर मैं बात करूँ बेटा तो omega 2 है 5 I12 I24 की अगर मैं बात करूँ तो 12 से 24 12 से 24 की distance 2 centimeter equals to omega 4 जो है वो हमें find करना है और 14 से 24 की distance देखेंगे total distance आपके पास में 10 है इसको minus कर दो तो यह कितना पच्छा 8 तो यहाँ पर आज जाएगा आपके पास में 8 तो overall अगर तो omega 4 equals to 5 by 4 radian per second तो यह आपका perfect answer होना चाहिए अगर आपका question exactly यही आया हो अगर आपका जो data है वो exactly यही रहा होगा तो बैटा जो solution होगा वो बिलकुल इस तरह का होना चाहिए इस तरह की same problem अगर आपको याद हो तो मैंने class में भी करवाई है ऐसे एक नहीं number of problems मैंने आपको दिखाया कि देखिए यह problem और उस problem में ज्यादा difference नहीं है तो मैं उम्मीद कर रहा हूं कि definitely आपने इस question को वहाँ पर सही किया होगा तो मूब करते हैं थोड़ा सा next question के side यह जो question बिटा यह आपसे पूछा गया vibration से vibration के अंदर जो second category मैंने आपको लिखवा है ती जि यह बोल रहा है कि आपके पास मेंगे जीटा वीलेबल है सो जीटा इक्वोल्स टू भाइबाइट टू लॉग तू अचा हमें पता करना पड़ेगा कि जीटा की वैलुय कितनी है तो इसकी वैल्यू जो है बिसकले मेरे पास में अवे लिबल है जस्ट सेकेंड मैंने यह व 0.47285. So, अगर जीटा की value इतनी आ रही तो ये value क्या है? Less than 1 है. अगर ये value बेटा less than 1 है, इसका मतलब ये under damped condition है. ये क्या है, बेटा? Under damped condition. ये आपके पास में under damped condition है. क्योंकि under damped condition है, ये जीटा जो है less than 1 है. Under damped condition है. तो यहाँ पर एक decrement ratio मैंने आपको सिखाया था. और वो decrement ratio क्या होता है? x1 divided by x2 equals to x2 divided by x3 and so on. इसी तरीके से. ये किसके बराबर होने वाला है? e to the power delta. And what is delta? delta is actually logarithmic decrement ratio. clear है? आपको दिया गए है बेटा? बच्छे, इसको start करो x0 by x1 से. सर ये x0, x1 क्या चीज है? देखिए, आपने जब free damped में, under damped में इसका response देखा होगा, तो कुछ ऐसा response आ रहा होगा. तो ये जो distance होती है, displacement होता है, ये x0 होता है, और ये क्या होता है? x1. तो x0 हमें दिया रखा है, और x1 हमसे पूछा है. x0 कितना? 4 mm. तो आपने पूट कर दिया 4. x1 नहीं पता है, e to the power delta. सर ये delta कैसे मिलेगा? बीटा, delta का formula आप सभी लोग जानते हो, delta equals 2. रहे क्या होता है, आपके पास में 2 pi jeta divided by root over 1 minus jeta square. जब jeta को आप ये पूट करोगे, तो ये delta की value हमारे पास में आरे है, ये value आरे 3.371. ये data हमारे पास में students नहीं provide कर वाया, उसी को हम लोग ये आपर put कर रहे है, so delta आरे 3.371. जब इस delta को हम यहाँ put कर देते हैं, तो ये बन जाएगा 4 by x1 equals to e to the power 3.371. और जब यहाँ से बीटा मैं x1 find करूँगा, तो ये value जो आ रही है, ये आरे बीटा 0.1373 mm. So according to us, जो data हमें मिला है, उसकी इसाफ से आपका जो answer होना चाहिए, वो answer होना चाहिए, 0.1373. देखे, अगर exam का data बदल जाएगा, अगर exam की language बदल जाएगी, exam में जो question आए, so maybe हो सकता है आपका answer जो है, वो यहाँ से differ कर जाए, but the point is, कि जो information हमें मिली है, अगर वो information सही है, अगर वो question सही है, तो इसका मतलब यह हुआ है, कि आपका answer जो है, आपका solution जो है, वो बिल्कुल ऐसा होना चाहिए, अच्छा, इस तरह का question भी मैंने exam में, आपको खूब, class में आपको कूब करवा है, देखे, सेम कहान ही है, सब कुछ आप देख सकते हैं, डियागराम के अंदर, या आपके class, जो आपके online classes चल ली थी, उन्हें के screenshot हम लोग यहाँ पर आपके लिए लेकर आए हैं, अच्छा, अब हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं, basically, inventory के ओपर, जो question inventory से, sorry, industrial से, जो question, industrial से हम से पूछा गया है, उसमें पहला question है, बिटा, forecasting का, बोल रहा है, कि, इसने में बनुदा की, उसमें अच्छा, अच्छा, च्छा आपके अच्छा, प्रकॉर्ट्री में निरे पास में, calculation भी अबेलेबल है, उसने अंडर एस्टिमेशन कर दिया मतलब je जितना डिमांट होना चाहिएं था उससे गम उसने प्रेडिक्ट कर दिया F T इसी तरीके से करेंगी अगर F T की मैं बात करू F T की अगर बेटा मैं बात करू तो F T Teeth Time के लिए Forecasting कितनी है हमने बोला Teeth Time के लिए Forecasting के तो information नहीं पता लेकिन वो बोल रहा है कि Under Forecasting होई है तो अगर Demand इतनी है बेटा तो Forecasting क्या कियोगी 100 क्योंगी प्लस एलफा पॉइंट टू एडर कितनी है 20 सब बोल सकते हो सरी यह आ गया मेरे पास में प्लस यह आ गया फोर सो इडिस एक्ट्रीव जिरो फोर यूनिट्स आपकी जो फोर्कास्टिंग होगी वह कितनी होगी 104 इंट्स वह जिरो फोर इनिट्स मेरे खाल से सभी आपके सबसे सबसे जुटा नंबर आप इसमें से सलेक्ट करेंगे और वो कौन है 1 यहां पर लिखेंगे आप मशीन 2 जाब जी है आपके बास में यह machine 2 के पास जाएगा, क्योंकि minimum इसी के पास में है, लेकिन यह machine 2 के ओपर है, इस वजे से, इसको बोल दीजे machine 1, इसको बोल दीजे machine 2, अब जो सबसे छुटा नंबर उसको select कीजे, which is 2, और it is also on machine 2, so B, machine 2 के side में आएगा, इसको भी आप cut कर दीजे, अब अगर हम लोग बा machine 1 की side, और यह चला जाएगा, machine 2 की side, यह भी cancel हो जाएगा, और यह भी cancel हो जाएगा, अब जो सबसे छुटा नंबर है, वो है E, again इस side में, और E बन गया, आपके पास में complete sequence, तो जो sequence, जो sequence आपके पास में होना चाहिए, और same sequence मेरे पास में भी available है, जो data हमारे पास में आय करो, तो जो sequence होना चाहिए, C, D, E, A, F, B, G, परफेक्ट, यह sequence होना चाहिए, अगर information जो हमारे पास में आई है, वो बिल्कुल सही है, तो, अब हमें क्या करना होता है, process को arrange कर लेता है, हमें एक in and out वाले table यहाँ पर create करनी पड़ेगी, अगर मैं बात करूँ इस table की, तो आपको टीबल क्या सा दिखाए देगा, ज़र देखें सभी students, कुछ इस तरह का यह table आपको दिखाए देगा, machine one, machine two, okay, so, in and out, कुछ इस तरह के से, so, यह बन जाएगा आपके पास में, थोड़ा समय और आरेंज करता हूँ इसे, one, two, three, four, five, six and seven, okay, great, so, यह है बिटा आपके पास machine one, यह क्या है आपके पास machine two, यहाँ पर आप लिखेंगे in, यहाँ पर आप लिखेंगे out, यहाँ पर आप लिखेंगे in और यहाँ पर आप लिखेंगे out, so, अगर मैं बात करूँ बिटा है, यहाँ पर, जो sequence हमें दिया गया है, वो sequence है, C, D, E, A, F, B, G, so, start करते हैं, जब C करेगा, वो 0 से in करेगा, और C, सिर्फ machine one को दिखेंगे आप, out करेगा 3 पर, so, 3 पर D in करेगा, और D out करेगा पेटा, 4 पर, मतलब 3 प्लस 4 is 7, 7 पर E in करेगा, और E out करेगा, 12 पर, 12 पर A in करेगा, और A out करेगा, बेटा 20 पर, 20 पर F in करेगा, और F out करेगा, बेटा, 26 पर, B जो है, वो 26 पर in करेगा, और जो B है, वो out करेगा, बेटा, 29 पर, so, 29 पर G in करेगा, और G in करेगा, बेटा, out करेगा, 31 पर, perfect, machine one का, जो schedule आपने provide किया है, it is very, very perfect, so, machine two in करेगा, बेटा, 3 पर, और यह out करने वाला है, आ यह आउट करने वाला है मशीन C, 4, 3 plus 4 is 7, so 7, इधर भी 7, इधर भी 7, तो 7 पर D इन कर जाएगा, और यह आउट करेगा, 7 plus 6 is 13, यहाँ पर 12, यहाँ पर 13, so maximum आपको लेना होता है, 13 पर E इन करेगा, और यह आउट करेगा 20 पर, यहाँ पर 20, यहाँ पर 20, तो 20 पर A इन कर जा 16, so F आउट करेगा 30 पर, 30 पर इन करेगा B, और B आउट करेगा 32 पर, 32 पर इन करेगा G, और G आउट करेगा 33 पर, so जो मिनिमम टाइम हम से पूछा गया, और 2 मशीन, the minimum time will be, this should be equal to 33, so आपका जो सही आंसर होना चाहिए, अगर इन्फरमेशन करेगा, तो 33 होना चाहिए, यह जो कुश्यंस मैंने आपको सॉल्व करवाई, यह वो कुश्यंस है, जिनके डेटा में मिले थे, लेकिन कुछ कुश्यंस ऐसे बिए, जिनके डेटा अभी तक प्रॉपरली मिल नहीं पा रहे, so जैसे ही उनके डेटा में प्रॉपरली मिल जाएंगे, वो कुश्यंस के सॉल्विशंस भी हम लोग यहां पर अप्लोड कर देंगे, so I hope सॉल्विशंस आपको समझ में आया होंगे, बने रहे हैं इंजिनेर्स अकाइडमी के साथ में, बाकी सॉल्विशंस भी हम लोग इसी चैनल पर प्रॉवाईड करवा रहे हैं, thank you. कर शबतुकर तरिम उन्यूस् सिर्बॉची की आपको सॉल्विशंस